हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। टेस्ट इन्वेस्टर हम लोग इस वीडियो में जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं Indian Railway Finance Corporation Limited है। आईआरएफसी पे बात करेंगे। क्वार्टर थ्री के नतीजे आ गए हैं तो कैसे आए हैं नंबर उसको जानेंगे और कंपनी की बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो दोस्तों हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। काफ़ी टाइम बाद आईआरएफसी को डिस्कस करेंगे। लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, मोनोपोली बिजनेस है और भी अच्छा कर रही है अपने फील्ड में। तो समझते हैं इसके नतीजों को, फिर चार्ट पे भी बात करेंगे। इस टाइम पे काफ़ी अच्छे प्राइस पे खरीदने लायक प्राइस पे है तो उसको भी जानेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं न्यूज़ और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए। अगर अगर आपको कोई पर्सनल अपनी क्वेरी क्वेरीज हैं SHARE MARKET से रिलेटेड आपके, तो वो भी आप वहाँ पे ज्वाइन करने के साथ ही आप वहाँ पे वीआईपी मेंबरशिप ले सकते हैं। डेढ़ सौ ही है, तुरंत ज्वाइन करते ही डायरेक्ट मैं मैसेज करूँगा आपको, welcome आइए। अभी भी बहुत लोग, आज भी बहुत लोग एंट्री लिए हैं तो आप भी ले सकते हैं और उसके साथ ही अपने डाउट्स और क्वेश्चंस पूछ सकते हैं SHARE MARKET से रिलेटेड। चलिए फटाफट समझते हैं। ट्वेंटी थ्री रुपीज़ फिफ्टीन पैसे के अराउंड कंपनी ट्रेड कर रही है दोस्तों। अर्निंग पर शेयर फोर पॉइंट फोर की हो रही है। स्ट्रॉन्ग मार्केट कैपिटल है। डिविडेंड यील्ड भी जो प्रोवाइड किया है ठीक ठाक दिया है, पर अभी जो ट्वेल्व मंथ का चल रहा है वो three point three four percent का डिविडेंड यील्ड चल रहा है। फाइनेंस से आ जाती है, फाइनेंस रेंटल और लीजिंग से अर्निंग पर प्राइस अर्निंग रेशियो जो है सॉरी वो फाइव पॉइंट टू फाइव का है। तो कंडीशन काफ़ी बेहतरीन है कंपनी की। और अभी मैं आपको एक दो चीज़ें ऐसी दिखाने वाला हूँ जो देख के आप चौंक जाएंगे दोस्तों। और वो चीज़ें क्या हैं चलिए समझते हैं। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स की बात कर लेते हैं पहले। तो इसमें तेरह लाख से ज़्यादा लोग होल्ड करके चल रहे हैं। जाहिर सी बात है होल्ड करके चलने वाली कंपनी है तो सभी लोग होल्ड करके चल रहे हैं। जस्ट मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ कि ताकि आप लोगों के भी ध्यान में आए ये कंपनी। अब चलिए इसके रिजल्ट समझते हैं। तो मार्केट कैपिटल से स्टार्ट करते हैं। इसकी मार्केट कैपिटल thirty two thousand two hundred fifty four crore की है, बहुत बड़ी। बुक वैल्यू भी इसकी अच्छी है। आपको अभी सबसे अच्छे जगह पे खरीदने को मिल रहा है दोस्तों। ये जो प्राइस है ना ये बहुत मुश्किल से देखने को मिलता है, तो बहुत अच्छे जोन में आपको खरीदने के लिए मिल रही है ये शेयर। इसके ट्वेल्व मंथ की परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो sixty sixty point four percent profit growth increase हुआ है, twenty four point one percent sale growth increase हुआ है। प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है वो eighty six point four percent है। इतनी गजब कंपनी है, प्रमोटर्स को क्यों ही बेचेगा अपना। तो ऑल टाइम हाई का बोलें तो छब्बीस रुपये सत्तर पैसे तक गया था। रिटर्न ऑन इक्विटी थर्टीन पॉइंट थ्री का है। फेस वैल्यू कंपनी की टेन आ जाती है और रिटर्न ऑन एसेट जो चल रहा है वो वन पॉइंट थ्री फाइव परसेंट का चल रहा है।
ये देखिए यहाँ पे आपको पता रखा है कि किसके द्वारा मैनेज की जाती है, बाकी सब कुछ क्या है, टोटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है, ठीक है, उसके अंदर ही आता है। आप लोगों को वैसे पता ही लग गया होगा नाम सही, पर कोई नहीं बोल देते हैं वरना बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं। तो कंपनी की परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो अच्छा खासा प्रॉफिट ग्रोथ CAGR चल रहा है। टैक्स रेट जाहिर सी बात है कुछ भी ना के बराबर है, शायद बिल्कुल ही बहुत कम है टैक्स, तो वो सारी चीज़ें आ जाती हैं। अब देखिए इसका मैं आपको जो चीज़ बताने वाला था दोस्तों, आप लोग चौंक जाएंगे। आप इसकी सेल देखिए 5000 करोड़ की हुई है और एक्सपेंसेस जो उसके ऊपर खर्च आया है कंपनी को वो बस 9 करोड़ का हुआ है। आप प्रॉफिट का मार्जिन देख रहे हैं दोस्तों, प्रॉफिट का जो मार्जिन है कंपनी का वो बहुत बहुत आगे है, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है दोस्तों। और परसेंटेज में तो आपको 99%, 100%, 98% कहीं पे दिख गया। ये देखिए यहाँ पे 51 करोड़ का हो गया था और ये भी कुछ भी वैल्यू नहीं है जितना जिस हिसाब से कंपनी का आपको देखेगा सेल आता है और उसके बाद ऑपरेटिंग से प्रॉफिट बनता है कंपनी को, तो बहुत बहुत गजब का बनता है। अब देखिए इंटरेस्ट तो जाएगा ही, ठीक है, तो इंटरेस्ट जो दे रही है कंपनी क्योंकि उस फील्ड में है तो इंटरेस्ट तो जाएगा ही कंपनी का, तो आपको इंटरेस्ट यहाँ पे दिख जाएगा। बट स्टिल उसके बाद भी कंपनी का जो प्रॉफिट बन रहा है वो बहुत गजब है। एक्सपेंसेस इतने कम है, इंटरेस्ट जाने का कोई दिक्कत नहीं होगा क्योंकि फाइनेंस फील्ड से आता है दोस्तों, तो जाहिर सी बात है इंटरेस्ट तो जाएगा ही। तो अभी जो प्रॉफिट हुआ है 1594 करोड़ का हुआ है कंपनी को नेट प्रॉफिट, और ये बहुत अच्छा प्रॉफिट है। इसके नॉर्मली आप रिजल्ट्स में देखेंगे दोस्तों तो नॉर्मली इसी के अराउंड चल रहा है और धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा ग्रोथ हो रहा है। जैसे कि आप पुराने नंबर से देखेंगे तो वहाँ से आपको समझ में आएगा कि हाँ इसमें ग्रोथ हो रही है। जैसे कि लास्ट ईयर का देख लेते हैं, बहुत लाइनें ड्रॉ कर दिया मैंने। लास्ट ईयर का देख लेते हैं, 1047 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था और यहाँ पे 1594 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जो कि बहुत अच्छा प्रॉफिट है। अब पिछली बार से बात करें दोस्तों तो उससे भी 90 करोड़ से अब का प्रॉफिट आया है इस बार का क्वार्टर थ्री का। तो कंपनी के नतीजे जो हैं दोस्तों वो बहुत शानदार हैं। एक्सपेंसेस देख लीजिए ना के बराबर है कंपनी का, तो ये बहुत बड़ी बात होती है और काफ़ी अच्छी बात है। और मोनोपोली भी है कंपनी की, तो काफ़ी अच्छा उस फील्ड में कर रही है। अब इसके नेट प्रॉफिट का देख लें तो यहाँ पे भी कंपनी का लगातार इंक्रीज हो रहा है। आप 2016 से करंट टाइम पीरियड तक का देखेंगे सेल भी इंक्रीज हो रहा है, ऑपरेटिंग का तो प्रॉफिट अब हम लोग देखिए क्या गजब इंक्रीज हुआ है। इंटरेस्ट कटता है फिर भी इसमें आप देखिए 6080 करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट हुआ है अभी जो 12 महीने का चल रहा है। और अगर इस हिसाब से देखें दोस्तों तो हर साल लगभग 1000 2000 करोड़ इंक्रीज हो रहा है प्रॉफिट में, तो ये बहुत बड़ी बात होती है। और इसी तरीके से कंपनी परफॉर्म करती रही तो देख लीजिएगा, ये बहुत आगे जाने वाला है शेयर का प्राइस। और जिस हिसाब से इसकी फाइव ईयर से कंपनी आपको दिख रही है मार्केट में, और हर टाइम आप इसका देखिए डाटा बहुत अच्छा जा रहा है, तो कंपनी में कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आता है लोगों पे इन्वेस्टमेंट करने का, प्रमोटर्स के पास बहुत बड़ा पार्ट हो जाता है, तो उस वजह से लोगों को जो ब्रीदिंग स्पेस है वो बहुत कम है शेयर में, फिर भी लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है। जैसे कि आप F I D I S public की होल्डिंग्स देख सकते हैं, करंट टाइम का है, एकदम दिसंबर का लेटेस्ट वाला अपडेट। तो अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न्स दिख रहा है। आप चार्ट पे बात कर लेते हैं। चार्ट पे देखिए, अभी हम लोगों को जब डिविडेंड का बताया था वो बहुत पहले का है, अभी बात कर लेते हैं इसको खरीदने और बाकी चीज़ों का। तो देखिए दोस्तों, खरीदने के लिए तो जो करंट प्राइस चल रहा है वहीं पे आप खरीद सकते हैं इस शेयर को, क्योंकि ऑलरेडी ये बाई जोन से थोड़ा सा आपको नीचे पे ही दिख रहा है, तो एक अच्छा और लेवल मिल जाता है। और सपोर्ट की बात करें शेयर को तो बाईस रुपये पैंतालीस पैसे पे मिलता है सपोर्ट, और काफ़ी अच्छा सपोर्ट है ये भी। इसको ध्यान में रखते हुए आप बाई करने के लिए जा सकते हैं। पर मैं आपको कहूँगा कि आप ये वाला पुराना वाला लेके चलें जो बाईस रुपये पैंतीस पैसे पे, कुछ इतना चेंजेस नहीं है। और इसके बाद इसमें हम टारगेट की बात करें तो पहला टारगेट हो जाएगा चौबीस रुपये तीस पैसे का। वैसे मैं आपको कहूँगा इसको लॉन्ग टर्म बेसिस पे ही लेके चलिए दोस्तों, बहुत गजब जाने वाली है कंपनी ये, जब शुरुआत होगी ये लिख के ले लीजिए। हम लोग इसको डिस्कस करते रहेंगे आने वाले टाइम पे, हर बार क्वार्टर का जब भी होता है, और इसको लेके मैं काफ़ी पॉजिटिव हूँ। बाकी आप अपने राय बताइए, आपको क्या लगता है कंपनी को कंपनी को देख के और इसकी चीज़ों को देख के। यही टोटल अपडेट था IRFC पे। Thanks for watching इस वीडियो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।